पॉल गिलफर्ड, इन्होंने क्रिएटिविटी में डाइवर, मतलब अगर हम बात करें डाइवर्जेंट थिंकिंग, थिंकिंग में सॉरी दो प्रकार की थिंकिंग दी है, एक है डाइवर्जेंट थिंकिंग, दूसरी है कन्वर्जेंट थिंकिंग। कन्वर्जेंट को अभिसारी चिंतन कहते हैं, अभिसारी सोच कहते हैं, डाइवर्जेंट को अपसारी चिंतन कहते हैं। ठीक है बात इतनी। अब अपसारी का मतलब होता है दिशाओं में जाना। ये जो डाइवर्जेंट थिंकिंग है इसी को इन्होंने क्रिएटिविटी से जोड़ा है, ये आप याद रखेंगे, अभी समझ में भी आ जाएगा। रचनात्मकता से किसको जोड़ा है? अपसारी चिंतन को। रचनात्मकता से जोड़ा है अपसारी चिंतन को। ठीक, कन्वर्जेंट थिंकिंग यानी अभिसारी चिंतन को किससे जोड़ा है? इंटेलिजेंस से। अब इंटेलिजेंस क्या कहानी है? इंटेलिजेंस का मतलब है आपकी वही रीजन करने की, अडेप्ट करने की एंड ऑल एबिलिटी, बुद्धि से। अभी समझेंगे ये कहानी आपको अभी समझ में आ जाएगी। देखिएगा, अपसारी चिंतन यानी डाइवर्जेंट थिंकिंग। आपको कोई एक प्रॉब्लम दे, आप कहते हैं छत्तीस सॉल्यूशन तैयार हैं, इसको ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। अच्छा पॉल्यूशन कम करने की बात है, कैसे कर सकते हैं? अच्छा ये कर सकते हैं, पौधे लगा सकते हैं, फलाना काम कर सकते हैं, ये ऑड इवन रूल लगा सकते हैं, कुछ और कर सकते हैं। सत्तर तरीके दिमाग में आएंगे एक प्रॉब्लम के, यानी ये ओपन एंडेड होगा। जैसे आप ऐसे टाइप क्वेश्चंस लिखते हैं तो उसमें आपके थॉट्स आते हैं, ओपन एंडेड होता है, कोई एक सिंगल आंसर नहीं है। आप डिफरेंट डिफरेंट दिशाओं में, डाइवर्जेंट का मतलब ही है दिशाओं में, डिफरेंट डिफरेंट दिशाओं में, D for divergent, D for different दिशाएं, ठीक है जी। तो ओपन एंडेड मतलब मुक्त उत्तर। एक होता है क्लोज्ड एंडेड प्रश्न, ऐसे भी पूछ लिया जाता है। ओपन एंडेड प्रश्नों के लिए आपको बढ़ावा देना, ये एक पॉजिटिव बात है। अगर आप बात करते हैं किसकी, पूरी शिक्षण प्रक्रिया की, तो आपको बच्चे के ओपन एंडेड थॉट को डेवलप करना है, उसके मुक्त उत्तर देने वाली चिंतन को विकसित करना है। मुक्त उत्तर, उत्तर क्या है? आप कह रहे हैं भाई पॉल्यूशन ज्यादा होने के रीजंस क्या हैं। अब इसमें बच्चा सत्तर तरह के रीजन बता सकता है, वो मुक्त है, वो ओपन है, वो फ्री है। लेकिन आपने कहा कि भारत की राजधानी बताओ, ये हो गया क्लोज्ड एंडेड। या आपने कोई एमसीक्यू पूछ लिया, आपने कोई फिल इन द ब्लैंक पूछ लिया, है ना, फिल इन द ब्लैंक पूछ लिया आपने, ट्रू फॉल्स पूछ लिया, ट्रू है कि फॉल्स है, एक ही आंसर है आपके पास, है ना, वन वर्ड आंसर पूछ लिया। ये सब क्या है? क्लोज्ड एंडेड है। इसमें आप बुद्धि का तो इस्तेमाल कर सकते हैं। भाई आपको अगर चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन चूज करना है तो आपने अपनी इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया। जब आप पेपर में भी जाएंगे कोई क्रिएटिविटी थोड़ी लगाएंगे, कुछ नया थोड़ी कर देंगे, वहां पांचवा ऑप्शन लिखाएंगे खुद से, नंबर ही नहीं मिलेंगे। तो वो क्लोज एंडेड क्वेश्चन है जिसमें आप अपनी बुद्धि का तो यूज कर रहे हैं छांटने के लिए, चूज करने के लिए, जवाब देने के लिए, लेकिन नया कुछ नहीं कर रहे। नया कुछ करने के लिए आपको डाइवर्जेंट थिंकिंग करनी पड़ेगी, अपसारी चिंतन करना पड़ेगा, ओपन एंडेड थॉट होना चाहिए। तो आपको बच्चे में डाइवर्जेंट थिंकिंग को, ओपन एंडेड थॉट को बढ़ावा देना है। ठीक, रिलेटेड टू क्रिएटिविटी यानी रचनात्मकता से जुड़ा हुआ है। Out of the box, league से हटके सोचना, कुछ डिफरेंट सोचना। सब इधर जा रहे हैं, हम इधर जाएंगे।
मतलब जानबूझ के दीवार में सर मारना नहीं, बट कुछ डिफरेंट, हटके सोचना, एक नया आइडिया लाना, है ना। किसी ने तो आउट ऑफ द बॉक्स सोचा होगा, तभी वो आप मच्छर मारने वाला रैकेट बहुत सारे लोग यूज करते होंगे, है ना, और मच्छरों को उड़ाते रहते होंगे, ऐसे उनकी लाशें बिछ जाती होंगी उसके अंदर। क्या है वो, किसी ने तो आउट ऑफ द बॉक्स सोचा होगा ना। इलेक्ट्रिसिटी पहले से थी, करंट पहले से था, वो रैकेट पहले से आते होंगे उस तरह के, लेकिन किसी ने तो कुछ डिफरेंट सोचा, तो out of the box thinking, creativity, open ended thought उसमें लगा, सत्तर चीजें ट्राई की होंगी, सोचा होगा, तब जाकर के एक चीज निकल करके आई होगी। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई परेशानी? थोड़ा रुक के पानी पी लीजिए। अरे अरे नहीं, सब बढ़िया चल रहा है एकदम। देखो मल्टीपल सॉल्यूशंस, यानी एक चीज के सत्तर सॉल्यूशन आपके पास हैं, सत्तर मतलब कई सारे, जबकि यहाँ पे एक सिंगल सॉल्यूशन होगा। लिमिटेड सॉल्यूशंस होते हैं अगर आप क्लोज्ड एंडेड की बात करें, जैसे एमसीक्यू सॉल्व कर रहे हैं, लिमिटेड ऑप्शन है, एक ही सही होगा, फिल इन द ब्लैंक है, ट्रू फॉल्स है, टू द पॉइंट कोई बात वन वर्ड में पूछी जा रही है, तो ये इंटेलिजेंस से रिलेटेड है और वो ओपन एंडेड है, क्रिएटिविटी से रिलेटेड है। किसको बढ़ावा देना है? डाइवर्जेंट थिंकिंग को। जब आपको कोई एक चीज चूज करनी होती है, पंद्रह रिश्ते आए हुए हैं शादी के लिए, आपको एक व्यक्ति चूज करना है, आपको कन्वर्जेंट थिंकिंग लगानी पड़ेगी, ठीक है ना, कि चूज करना है तो इंटेलिजेंस का प्रयोग करके आप ऑप्शंस को कम करते जाते हैं धीरे धीरे। जब आप डिसीजन लेते हैं फाइनल, तो आप कन्वर्जेंट थिंकिंग का प्रयोग करते हैं। और जब आप दिशाओं में सोचते हैं, आप निकले पूरे जहान में, मम्मी लेके आओ जितने भी रिश्ते हैं सब देख लेंगे, शादी डॉट कॉम से लेकर के और क्या क्या, ये क्या है, अपसारी चिंतन है, आप अभी डाइवर्जेंट थिंकिंग कर रहे हैं। लेकिन जब आप चूज करते हैं फाइनली कोई भी एक डिसीजन लेना, वो कन्वर्जेंट थिंकिंग है। ये फालतू एग्जांपल्स इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये याद रहते हैं आप लोगों को, ठीक है। तो ये बेसिकली एक सिंपल बात हुई, ठीक। तो डाइवर्जेंट थिंकिंग में आप दिशाओं में सोचते हैं, जब आप फाइनली एक पॉइंट पे आते हैं तो आप दिशाओं से एक पॉइंट पे आते हैं। इसको ऐसे भी देख सकते हैं एक चार्ट के माध्यम से, मैं ज्यादा डिटेल में जा रही हूँ, बट अगर आपका कॉन्सेप्ट बेहतर होगा इस बार के सीटेट में तो अच्छा ही है। एक पॉइंट से दिशाओं में जाना डाइवर्जेंट थिंकिंग है। आपको एक थॉट दिया, अच्छा पॉल्यूशन को कम करने का सॉल्यूशन बताओ, पांच तरीके आपने दिमाग में निकाल लिए। अच्छा जेंडर बायसनेस क्यों है सोचो, आपके दिमाग ने चारों तरफ दौड़ लगाना शुरू कर दिया, डाइवर्जेंट थिंकिंग शुरू हो गई, बच्चे आपस में बहस कर रहे हैं, अलग-अलग आइडियाज आ रहे हैं, ये हुआ डाइवर्जेंट यानी दिशाओं में। लेकिन आपसे पूछा कि चार स्टेट्स की कैपिटल्स बताओ, कोई भी चार स्टेट बता दिए या कोई भी चार अपने मन से बोलने को कहा, तो इसमें ज्यादा ऑप्शंस नहीं होंगे। आप अलग-अलग दिशाओं से, पूरी दुनिया में जितनी कैपिटल्स होंगी वहां से आप भारत के चार स्टेट पे आएंगे। या फिर अगर कोई भी आपको उत्तर दे दिया तो आप जब अलग-अलग दिशाओं से एक पॉइंट पे आते हैं तो ये कन्वर्जेंट है कि इतने सारे रिश्ते थे, एक चूज कर लिया आपने, ये है कन्वर्जेंट थिंकिंग। इतने सारे ऑप्शंस में से एक पे आप गए, जैसे आप चार ऑप्शंस पे ही मान लेते हैं, ये ऑप्शन ए है, आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, ये ऑप्शन बी है, ये ऑप्शन सी है और ये ऑप्शन डी है। अब कोई एक आप चूज करेंगे, ये है क्लोज्ड एंडेड थॉट, कन्वर्जेंट यानी अभिसारी चिंतन। यहां पर जब आप डाइवर्जेंट की बात कर रहे हैं तो एक पॉइंट आपको दिया होगा कि अच्छा ये समस्या है जेंडर की, बताओ कैसे सॉल्व करें। तो यहां से आप डाइवर्जेंट थिंकिंग करना शुरू करेंगे, दिशाओं में फैल जाएंगे, एक पॉइंट से मल्टीपल सॉल्यूशंस पे जाएंगे।
इसी को हम डाइवर्जेंट थिंकिंग को इसीलिए क्रिएटिविटी से जोड़ते हैं। एक और चीज होती है लेटरल थिंकिंग। लेटरल थिंकिंग वो भी क्रिएटिविटी से ही जुड़ी हुई होती है। ब्रेनस्टॉर्मिंग भी क्रिएटिविटी और प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए यूज होती है। ब्रेनस्टॉर्मिंग पे बुद्धिशीलता जिसको हम कहते हैं कि बच्चों को ग्रुप में बिठा करके आप ब्रेनस्टॉर्म करने को कह रहे हैं, उनको अलग-अलग आइडियाज सोचने को कह रहे हैं, तो ब्रेनस्टॉर्मिंग यानी बुद्धिशीलता ग्रुप में बैठ करके कराई जाती है, प्रॉब्लम सॉल्विंग में काम आती है, रचनात्मकता बढ़ती है बच्चे की। एक बुक थी एलेक्स एफ ऑसबर्न की जिसका नाम था क्रिएटिविटी, जिसमें उन्होंने ब्रेनस्टॉर्मिंग की बात की है। ब्रेनस्टॉर्मिंग पेपर में पूछ लिया जाता है, इसको ऐसे प्रवचन की तरह मत ले लेना कि हाँ ठीक है, है ना, कोई तो राग चल रहा है, हिमांशी सुना रही है, कोई बात नहीं, ये नहीं करना है, ठीक है। लेटरल थिंकिंग की अगर हम बात करें तो ब्रेनस्टॉर्मिंग काम की चीज है। लेटरल थिंकिंग रिपीट पे देख लेना एक बार अगर मिस कर दिया हो तो। लेटरल थिंकिंग क्या है? लेटरल थिंकिंग भी क्रिएटिविटी से जुड़ी हुई है, मतलब लीक से हटके सोचना। एक तो तरीका ऐसे जाओ कहीं, एक है घूम घूम के मस्त नए नए तरीके ढूंढते हुए जाओ, ठीक। तो लेटरल थिंकिंग है कि आप डिफरेंट वे में कर रहे हैं किसी चीज को, ठीक। एक उदाहरण मैं बहुत बार देती हूँ कि एक व्यक्ति था जो देख नहीं सकता था और वो कहीं पे बैठा हुआ है और उसने लिखा हुआ है I am blind, I can't see, please help me. वो बैगर है और बैठा हुआ है। तो सुबह से शाम हो गई और बहुत हद तक आ, कोई खास उसको दक्षिणा या जो भी है नहीं मिला, भीख नहीं मिली अगर मैं कहूँ। एक व्यक्ति है वो आया, उसके दिमाग में लेटरल थिंकिंग चल रही थी, उसने कहा इस बोर्ड को ही चेंज करते हैं। उसने बोर्ड पे कुछ कुछ लिख दिया, शाम को देखा तो बहुत सारे लोग उसको बहुत सारा कलेक्शन मिल चुका था। उसका रीजन उस पर लिखा उसने, उसने ये लिखा I am blind और मेरे को हेल्प करो। उसने लेटरल थिंकिंग का यूज किया, डिफरेंट तरीके से सेम बात को कहा। उसने कहा it's a beautiful day but I can't see it, you can. अब सामने वाले को अच्छा लगेगा ना कि यार हाँ सुंदर दिन तो है और मैं देख सकता हूँ ये कितनी बड़ी ब्लेसिंग है, चलो इसको कुछ दे देते हैं। ये क्या हुआ, लेटरल थिंकिंग का प्रयोग हो गया। समझ पा रहे हैं? चलिए, तो ये थी कहानी क्रिएटिविटी और डाइवर्जेंट थिंकिंग की। डाइवर्जेंट थिंकिंग को बढ़ावा देना है, ओपन एंडेड थॉट को बढ़ावा देना। जब आप ऐसे टाइप क्वेश्चन करते हैं तो उसमें ओपन एंडेड थॉट लगता है, जब आप एमसीक्यू सॉल्व करते हैं तो क्लोज्ड एंडेड। यहाँ पे एक नोट है छोटा सा, अपसारी चिंतन वाला प्रत्येक व्यक्ति क्रिएटिव होगा, क्रिएटिव नहीं होगा, परंतु हर क्रिएटिव व्यक्ति अपसारी सोच यानी डाइवर्जेंट थिंकिंग अवश्य रखता होगा। फास्ट कराएं, करा देते हैं, एक मिनट में करा देते हैं फास्ट। अगर हम बात करें, बात क्या हो रही है यहाँ पे, जो भी व्यक्ति क्रिएटिव है वो हर हालत में हंड्रेड परसेंट डाइवर्जेंट थिंकिंग रखता होगा, क्योंकि अगर दिशाओं में नहीं सोचा तो क्रिएटिव बन ही नहीं सकता। अगर डाइवर्जेंट थिंकिंग नहीं करेगा तो क्रिएटिव कहां से बन जाएगा भाई, ठीक है। और जितने भी डाइवर्जेंट थिंकिंग करने वाले लोग हैं, जो दिशाओं में सोचते हैं वो सारे क्रिएटिव होंगे जरूरी नहीं है। कई बार तो लोग क्रिएटिविटी के चक्कर में इतनी भसड़ कर देते हैं कि वो कुछ का कुछ बना देते हैं। उनको लगता है आज हम एक डिश बनाएंगे बहुत ही दुनिया से अलग, कुछ नया ट्राई करते हैं, और डिश क्या बनी कि इंसान खाए तो उठ ना पाए, है ना। तो ये डाइवर्जेंट थिंकिंग, जितनी भी डाइवर्जेंट थिंकिंग जहां पे भी यूज हो रही, जरूरी नहीं है सारी क्रिएटिविटी वहां से निकल के आए, बट जो भी क्रिएटिव व्यक्ति है फाइनली उसने डाइवर्जेंट थिंकिंग का यूज जरूर किया होगा। तो हर क्रिएटिव व्यक्ति, हर क्रिएटिव पर्सन डाइवर्जेंट थिंकर होता है, बट हर एक डाइवर्जेंट थिंकर क्रिएटिव नहीं हो सकता।